Vran की परीक्षा के विषय में Acharya Sushrut ने पांच प्रकार की परीक्षाएं विशेष रूप से वर्णन की गई हैं। इन पांच परीक्षाओं के अंतर्गत Vran की गंध, स्राव, वर्ण, वेदना और आकृति, अर्थात smell, discharge, colour, pain and shape of the ulcer का वर्णन विशेष रूप से किया गया है। ये पंच परीक्षाएं नॉर्मल और एबनॉर्मल, सामान्य कैसे होनी चाहिए और विकृत अवस्था में कैसी होनी चाहिए, इसके विषय में बहुत ज़्यादा वर्णन किया गया है। सबसे पहली जो परीक्षा आती है पंच परीक्षा, इनको पंच परीक्षा भी बोलते हैं। पहली परीक्षा आती है गंध परीक्षा, यानी स्मेल के द्वारा Vran की परीक्षा की जाती है। स्मेल के अंतर्गत जो बताया गया Ayurveda में, दोषों के हिसाब से स्मेल Vran के अंतर्गत आ सकती है। जैसे उन्होंने बताया, कटुस तीक्ष्ण विस्रस्य गंधस्तु पवनादि भी लोह गंधिस्तु रक्तेन व्यामिश्र सन्निपातका लाजा अस्सी तैल समा किंचित विश्रास गंधता गेया प्राकृतिक गंधा स्यु अन्यतम गंध वैकृतम। अर्थात कटु, तीक्ष्ण, विश्र, pungent, unpleasant and rotten meat के समान जब गंध आती है तो ये हमको वात के हिसाब पित्त और कफ, वात के द्वारा कटुगंध, पित्त के द्वारा तीक्ष्ण गंध और कफ के द्वारा विश्र दुर्गंध जो आती है वो वर्णन गंध के बारे में बताया गया है। और यदि Vran से हमको आयरन की, लोहे की गंध आती है तो रक्त दोष के सामने समझना चाहिए। अगर तीनों प्रकार की गंध आती है, मिली जुली गंध आती है, तो तीनों दोष के हिसाब सन्निपातज गंध को समझना चाहिए। इसके अलावा राइस वाटर या लिनसीड ऑयल, तेल के गंध यदि किसी में से आती है और या थोड़ी सी किंचित जो है पंजेंट स्मेल आती है, ये जो है नॉर्मल, उन नॉर्मल जो Vran है उससे आ सकते हैं। लेकिन इसके अलावा यदि कोई और किसी प्रकार की गंध आती है तो हम उस गंध को एबनॉर्मल या विकृत गंध समझना चाहिए। अब गंध परीक्षा के विषय में Acharya Charak ने भी बहुत बढ़िया वर्णन किया है। उनके प्रकार से, उनके वर्णन में आठ प्रकार की गंधों का वर्णन उल्लेख मिलता है। उन्होंने बताया है, सर्पिस तैल वसा पूय रक्त शावाम्ल पूतिका व्रणानाम व्रणगंध गय अष्टौ गंध प्रकीर्तता। अर्थात सर्पी घृत, तैल ऑयल, वसा फैट, पूय पस, रक्त ब्लड, श्याव रोटन मीट, अम्ल कीटोन एसिड, कीटो एसिड, पूतिका फाउल स्मेल। ये आठ प्रकार की गंधों का वर्णन Acharya Charak ने वर्णन किया है। वास्तव में गंध परीक्षा बहुत महत्व रखती है। आज भी हम देखते हैं बहुत से Vran हम दूर से ही उनकी गंध के द्वारा पहचान लेते हैं। जैसे हाइड्रोजन सल्फाइड गैस की गंध दूर से आती है तो हमको समझना चाहिए गैंग्रीन के द्वारा उत्पन्न हुआ Vran है। उसी प्रकार रोटन फ्रूट, सड़ा हुआ फल यदि गंध आती है तो यह डायबिटिक कीटोसिस का एक बहुत बड़ा लक्षण है। यूरिन की स्मेल आती है तो यूरेमिया। इसी प्रकार और भी जो इस स्मेलों का वर्णन जो हमको वर्णन मिलता है ये रोग के निदान में और रोग की प्रोग्नोसिस के विषय में हमको बहुत ज़्यादा हेल्प करता है और ये बहुत ही अच्छी एक परीक्षा, गंध परीक्षा आयुर्वेद में बताई गई है। इसके पश्चात दूसरी जो परीक्षा आती है वो आकृति परीक्षा, शेप ऑफ द ulcer. Ayurveda में Sushrut संहिता में ulcer के जो आकृति है वो नॉर्मल ulcer की आकृति में बताया गया है। तत्र आयत चतुस्रो व्रत त्रिपुटक इति व्रणकृति समासमा शेषास्तु विकृताकृतयो दुरुपक्रमा भवन्ति। मीन्स यदि रेक्टेंगुलर, स्क्वायर, सर्कुलर आकृति यदि मरीज उसकी त्रिभुजाकार यदि शेप है ulcer की तो ये सुख साध्य है, इट इजी टू ट्रीट। इसके अलावा कोई अलग से हमको आकृति मिलती है तो चिकित्सा की दृष्टि से आयुर्वेद में अच्छी नहीं मानी गई है। आज भी यदि हम देखें तो हमको ये नॉर्मल ulcer जो होता है वो rectangular, square, circular, triangular shape का ही होता है। लेकिन यदि हम देखें ट्यूबरकुलर ulcer, ये ulcer ओवल होते हैं, अंडाकार होते हैं। सिफिलिटिक ulcer या सर्कुलर होते हैं और या अर्धचंद्राकार होते हैं, और मैलिग्नेंट ulcer जो होते हैं वो इरेगुलर शेप के होते हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि शेप के द्वारा भी हम रोगों का निदान या प्रोग्नोसिस का ज्ञान कर सकते हैं। स्राव परीक्षा, फिजिकल एग्जामिनेशन जो बताया गया ulcer के, उसमें अगली परीक्षा स्राव की परीक्षा, Vran से जो उत्पन्न होने वाला डिस्चार्ज है वो कैसा है, इसकी भी परीक्षा करने को बताया गया है। Acharya Charak ने जो डिस्चार्ज बताए हैं उसके बारे में चौदह प्रकार बताए गए हैं। उन्होंने बताया लसीका, जल, पूया स्रग, हरिद्रा आरुण पिंजरा, कषाय, नील, हरित, स्निग्ध, रूक्ष, सिता सिता इति रूपे समुद्दिष्टा व्रणस्रावा चतुर्दशा। लसिका सीरस डिस्चार्ज, जल मीन्स वाटरी, पूय पस, अस्रग ब्लड, हरिद्रा जस्ट लाइक ए टर्मरिक और हल्दी, अरुण रेडिश, पिंजर येलोइश, कषाय मडी एंड Bluish discharge, greenish discharge, oily discharge, thick discharge, Sit means white discharge, Asit means blackish discharge. इस प्रकार चौदह प्रकार के डिस्चार्जेस का वर्णन किया गया है और इसके द्वारा भी हम मरीज की डायग्नोसिस, अल्सर की डायग्नोसिस में हमको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाती है। आज भी यदि हम देखें तो अल्सर से रक्त का स्राव हो सकता है, पस का स्राव हो सकता है, रक्त मिश्रित पस का स्राव हो सकता है और इसी प्रकार सीरियस डिस्चार्ज हो सकता है। और माइक्रोबियल इन्फेक्शन के कारण, तरह तरह के इन्फेक्शन के कारण भी व्रण के जो डिस्चार्ज है उसका कलर अलग अलग प्रकार का देखने को मिल सकता है। अगली परीक्षा वर्ण परीक्षा अर्थात कलर ऑफ the ulcer. Ayurveda में कलर के विषय में बताया गया है भस्म कपोतास्थि वर्ण परशो अरुण कृष्णा इति मारुतस्य, अर्थात ash colour, greenish colour, bony colour, dry reddish, blackish, ये जो वर्ण है, कलर है, हमको वात के कारण देखने को मिलते हैं। नील पीतो हरित श्यावा कृष्णो रक्तः पिंगल कपिल इति रक्त पित्त समुत्थयो। रक्त और पित्त दोष के कारण अल्सर का जो वर्ण है ब्लूइश हो सकता है, येलोइश हो सकता है, ग्रीनिश हो सकता है, लाइट एंड डार्क ब्लैकिश भी हो सकता है, हेमरेजिक भी हो सकता है और पिंकी भी हो सकता है, ब्राउन हो सकता है, येलो हो सकता है। ये जो वर्ण है रक्त और पित्त की वजह से देखने को मिलते हैं। इसके अलावा श्वेत स्निग्ध पांडुरीति शिलेप से वाइटिश ऑयली पांडु वाइट लाइट वाइट कहना चाहिए, ये जो वेलवेट तरह का जो डिस्चार्ज है वो श्लेष्मा यानी कफ दोष के कारण देखने को मिल सकता है। सर्ववर्णोपतय सन्निपातक, यदि सभी मिले जुले वर्ण देखने को मिलते हैं तो ये हमको सन्निपातज दोष, वात पित्त कफ तीनों और रक्त के द्वारा मिले हुए दोष को जानना चाहिए। अर्थात वर्ण के द्वारा, कलर के द्वारा हम कौन से दोष उसमें विशेष रूप से है, इसकी परीक्षा हम वर्ण के द्वारा करते हैं। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में यदि वर्ण अथवा कलर ऑफ the ulcer या फ्लोर का कलर या सराउंडिंग स्किन का कलर यदि ब्राउन या रेड देखने को मिलता है तो ये हमको इन्फ्लेमेशन यदि शोथ है ये इसका हमको ज्ञान कराता है। इसी प्रकार यदि काला रंग मिलता है तो गैंग्रीन, इसी प्रकार यदि हमको येलो और वाइट मिला जुला मिलता है तो ये सपोरेटिव स्टेज में है व्रण, ऐसा हमको ज्ञान होता है।
इसके पश्चात Vran की वेदना के द्वारा भी हमको निदान करने में और चिकित्सा करने में बहुत ज़्यादा सहायता मिलती है। Vran में यदि वात दोष प्रधान है तो उसकी जो वेदना है, तोदन, भेदन, छेदन इत्यादि means pricking, piercing, stabbing, cutting, pulling, grinding इत्यादि विभिन्न प्रकार की वेदनाएं, बिना कारण के वेदनाएं यदि उत्पन्न होती हैं तो ये हमको वात दोष के कारण समझनी चाहिए। इसी प्रकार ओष, चोष, परिदाह धूमयंती means there is a burning, retrosternal burning, belching और body is covered by fire, धुएं के द्वारा पूरा शरीर ढका हुआ है या पूरे शरीर में हीटनेस महसूस होती है तो हमको ये पित्त दोष की वजह से समझना चाहिए। उसी प्रकार कंडु गुरुत्वम सुप्तत्वम अर्थात ईचिंग है, भारी हेवीनेस है या नंबनेस है तो ये कफ दोष के समान से द्वारा समझना चाहिए। यदि हम मिली जुली वेदना तीनों प्रकार के अगर हमको मिलती हैं तो ये सन्निपात समझना चाहिए। ये हमको रोग के निदान करने में या अल्सर के निदान करने में दोष कौन सा है इसके बारे में हमको ज्ञान मिलता है।